आज की इस वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे जो भी हमारे बीए सेकेंड ईयर यानी कि BA 3rd semester के छात्र जिनको आने वाले दिनों में कल परसों जब भी पेपर हो 2022 और 23 का सेशन का, उनको Economics यानी कि अर्थशास्त्र का पेपर देना, उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको इस वीडियो से आइडिया लगेगा कि आपकी परीक्षा में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं और कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो कुल मिला के आप लोगों के समस्त में पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर, मॉडल पेपर लेकर आ चुका हूँ, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये Economics का पेपर है। देखिए ये पिछले साल का है अर्थशास्त्र का, और मेन मुद्दा आपको, अ, यहाँ पर ये देखना है, मेन पॉइंट कि जो पेपर हो, जैसे कि मान लीजिए आपके एग्जाम का टाइम टेबल आया, उसमें लिखा रहता है हिस्ट्री, उसके बाद सॉरी अर्थशास्त्र लिखा रहता है Economics, Economics के जस्ट सामने लिखा रहता है पेपर का नाम। जो पेपर का नाम होता है वो इस तरह का, इस तरह लिखा रहता है, हिस्ट्री ऑफ Economics थॉट, ठीक है। अगर ये लिखा है Economics के आगे history of economy, history of economics thought, तो आप लोग समझ जाइएगा कि आप लोगों के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्योंकि मेन होता है क्वेश्चन पेपर। अगर क्वेश्चन पेपर आपका मतलब नहीं मैच कर रहा है तो आपकी परीक्षा में, अ, प्रश्न नहीं इससे संबंधित पूछे जाएँगे। तो मेन आप लोग ये ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है, अर्थशास्त्र वाले। ओके, तो चलिए मेन क्वेश्चन पे आते हैं हम। हालाँकि इस यूनिवर्सिटी में कुछ अलग रूल्स हैं, मुझे क्वेश्चन पेपर मिला है, मैं उसी के हिसाब से आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात और जानकारी दे देना चाहूँगा। जानकारी ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है कि आपकी परीक्षा में मतलब ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में, ए, प्रश्न अति लघु उत्तरीय आते हैं, जिनका उत्तर आप लोगों को 50 शब्दों में देना होता है। उसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न रहते हैं, उसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहते हैं, ठीक है। तो ये ज़रूर आप ध्यान रखेंगे। कुछ यूनिवर्सिटियों में सारे क्वेश्चन एक तरफ दे दिए जाते हैं, उसमें ये नहीं लिखा रहता कि ये अति लघु उत्तरीय है या फिर लघु उत्तरीय है या फिर दीर्घ उत्तरीय है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इसमें कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि आर्थिक इतिहास से आप क्या समझते हैं। देखिए पेपर ही आर्थिक इतिहास का है और प्रश्न भी आर्थिक इतिहास से जुड़ा आया है, तो ये हाई लेवल का प्रश्न है। आपकी परीक्षा में 100% चांस है आने के, वो चाहे अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आए, लेकिन ये प्रश्न आपकी परीक्षा में जरूर देखने को मिलेगा, तो इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। आर्थिक इतिहास से परिभाषा या आप क्या समझते हैं, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। इन सभी का जो उत्तर है आपको क्वेश्चन बैंक में या फिर आपके, ए, सीरीज खरीदी है या फिर आपको गूगल पे तो मिल ही जाएगा, वहाँ पर सर्च करके पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है, उनकी पुस्तक का नाम भी लिखिए, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि जो Economics हैं, अर्थशास्त्र है, उन के जनक जो हैं, एक तरीके से आप बोल सकते हैं फादर ऑफ Economics, ठीक है। तो वो किसे कहा जाता है और उनकी जो पुस्तक है उसका क्या नाम है, ठीक है। जो जनक हैं अर्थशास्त्र के, उनकी पुस्तक का नाम बताना है आप लोगों को। तो ये भी हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, जनरली है, 100% चांस है इस प्रश्न के आने के, तो ये भी महत्वपूर्ण है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत क्या बताता है? तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं आप लोग के ऊपर, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं इस प्रश्न को। अगला प्रश्न आप लोगों के समस्त है कि जे एस मिल द्वारा दी गई अर्थशास्त्र की परिभाषा लिखिए। तो जे एस आप लोग सोच रहे होंगे ये कौन है, तो एक अर्थशास्त्री हैं या फिर आप लोग कह सकते हैं जे एस एक विद्वान है, ठीक है। तो इनके अनुसार अर्थशास्त्र की क्या परिभाषा है, Economics की क्या परिभाषा है, वो आपको लिखनी है। वो आप एक पॉइंट और यहाँ पर ध्यान रखेंगे, अलग-अलग विद्वानों के अनुसार अलग-अलग अर्थशास्त्र की परिभाषा है और अलग-अलग विद्वानों के हिसाब से उनकी अर्थशास्त्र की परिभाषा आ सकती है। और आप एक अर्थशास्त्र की मतलब कि एक अलग से इनकी परिभाषा याद रखिएगा अर्थशास्त्र की, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि कल्पनावादी समाजवाद क्या है, ठीक है। ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, फिलहाल क्वेश्चन पेपर में आया है तो आप पढ़ना चाहे तो पढ़ भी सकते हैं। अगला है कि कार्ल मार्क्स की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम लिखिए, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बेसी मूल्य का सिद्धांत बताइए, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि वॉम, ठीक है, वॉम वा वर्क के अनुसार ब्याज क्यों उत्पन्न होता है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, अगर आप तैयार करेंगे तो आपके लिए ही प्लस पॉइंट रहेगा, अगर परीक्षा में आ गया तो आप लोग को अच्छे नंबर मिल जाएँगे, अगर उत्तर लिख देंगे आप लोग तो। तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि जो जो हम आपको महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं उनको एक बार ज़रूर उनका उत्तर पढ़िएगा। अगला प्रश्न है कि कौटिल्य की अर्थशास्त्र कब लिखी गई थी, एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि माई एक, ठीक है, एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ, ठीक है, ट्रूथ किसने लिखी है, ठीक है। तो कहीं कहीं ये प्रश्न आता, मतलब कि कभी कभी प्रश्न आता है ये और कभी कभी नहीं भी आता है, जैसे कि पिछले वर्ष नहीं आया था, इस बार ये प्रश्न पूछा गया है। तो आप लोग के ऊपर अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अब आ जाएँगे हम पार्ट बी की ओर, यहाँ पर इकाई फर्स्ट, ठीक है, यानी कि एक यूनिट वन। तो इसमें पहला प्रश्न है कि देखिए आप लोग यूनिट और किसी पे अति लघु लघु और यूनिट पे मत जाइए, ठीक है। मेन तो क्वेश्चन समझिए, ठीक है। क्वेश्चन का उत्तर आप आपको मालूम रहेगा तो वो चाहे जिस भी टाइप का प्रश्न हो आप हल कर लेंगे। प्रश्न है कि आर्थिक विचार, आर्थिक विचारों के इतिहास के महत्व को समझाइए। एक हाई लेवल का प्रश्न है परीक्षा के लिए, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट चांस है इस प्रश्न के आने के, ठीक है। अथवा करके इसी में दूसरा प्रश्न अगर आपको उसके बारे में नहीं जानकारी तो ये भी प्रश्न रख सकते हैं, ठीक है, उसके स्थान पर अथवा करके, ठीक है, ओके। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न कौन सा है। अगला प्रश्न आप लोगों के समस्त है कि जे एस मिल के आर्थिक विचारों की व्याख्या कीजिए, एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी, इसको आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ओके।
अगला प्रश्न आप लोगों के समझता है कि माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, इतना महत्वपूर्ण प्रश्न नहीं है। अगला है कि चार्ल्स फूरियो के प्रमुख आर्थिक विचारों का उल्लेख कीजिए, एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी, इसको भी पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि प्राधो के विचार का वर्णन कीजिए, क्या उन्हें समाजवादी कहना उचित है? ये परीक्षा में आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, तो आप लोग के ऊपर अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं। जिस भी प्रश्न के चांस ज़्यादा रहेंगे मैं आपको बता दूंगा कि ये ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके चांस कम है आने के, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला है कि ऑस्ट्रेलियन विचारधारा का संक्षिप्त वर्णन कीजिए, ये पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, ओके। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि वान वीजर के आर्थिक विचार, यानी कि वान वीजर के अनुसार आर्थिक विचार के आर्थिक विचार के बारे में क्या लिख, मतलब कि आर्थिक विचार लिखने हैं वान वीजर के अकॉर्डिंग, नियमानुसार, इनके अनुसार वो क्या है वो आपको लिखना है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस सभी का उत्तर आपको गूगल पे या अपनी सीरीज क्वेश्चन बैंक में ढूंढ लीजिएगा, मिल जाएगा। अगला प्रश्न है कि गोखले के आर्थिक विचार का उल्लेख कीजिए, तो गोखले के आर्थिक विचार क्या हैं, ठीक है, अर्थशास्त्र को लेकर इसमें जो आर्थिक थॉट होते हैं वो विचार क्या हैं गोखले जी के, वो आपको लिखना है, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा के लिए। अगला प्रश्न है कि जवाहरलाल नेहरू ने प्रमुख आर्थिक विचारों की विवेचना कीजिए, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के अनुसार जो प्रमुख आर्थिक विचार हैं, ठीक है, Economics जो आप Economics आइडियाज है उसके बारे में आपको लिखना है, ये भी एक टाइप से आप लोग कह सकते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि इस पे आप लोगों को टिप्पणी लिखनी है, जैसे कि वणिकवाद या फिर प्रकृतिवाद, तो ये भी दोनों जो ये जो दो क्वेश्चन है एक प्रकार से आप लोग कह सकते हैं टॉपिक है, ये भी महत्वपूर्ण है, लेकिन एक इसमें से ज़्यादा है प्रकृतिवाद, ये ज़रूर आने के चांस है, ठीक है, हालांकि दोनों तैयार कर लीजिएगा आप। अगला प्रश्न है कि ए, डेविड रिकार्डो के विचार का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, इसे इग्नोर कर दीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ए, रॉबर्ट ओवेन का जीवन परिचय देते हुए उनकी आर्थिक विचारों का परीक्षण कीजिए, हाई लेवल का है, आपकी परीक्षा में आने के पूरे चांस है, ओके। अगला प्रश्न है, जब भी आपकी परीक्षा होगी सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है। आर्थिक विचारों के इतिहास में मार्शल के योगदान को समझाइए, एक प्रकार से भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ओके। अगला प्रश्न आप लोगों की समझता है कि ए, महादेव गोविंद, ठीक है, रानाडे के आर्थिक विचारों का मूल्यांकन कीजिए, ये इग्नोर कर दीजिएगा, ये इतना चांस नहीं है आने के, ओके।
तो यहाँ पर समाप्त होते हैं Economics यानी कि अर्थशास्त्र के टॉप लेवल के क्वेश्चन, जो जो आपकी परीक्षा में आने के सबसे ज़्यादा चांस है उनके बारे में मैंने आपको बताया। I hope आपको समझ में भी आया होगा पूरी तरह। जिन भी छात्रों की परीक्षा हिस्ट्री सॉरी Economics और पेपर का नाम हिस्ट्री ऑफ Economics थॉट है। अब आप छात्र, सभी छात्र पूछेंगे कि ये कौन सी यूनिवर्सिटी का है, कौन से कौन से छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। तो मैं आपको बता दूं, जिस जिस भी यूनिवर्सिटी में हिस्ट्री ऑफ Economics थॉट का पेपर होगा, उन सभी छात्रों के यूनिवर्सिटी के जो भी छात्र हैं उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक है, आप ये देख लीजिएगा, अगर ये मैच कर रहा है सिलेबस में आपके क्वेश्चन बैंक सीरीज में या फिर पेपर में, तो आपके लिए पूरी की पूरी वीडियो और क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। ओके, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आप इसके अलावा कुछ पूछना चाहें तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम आपको जल्द मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।